नमस्कार दोस्तों, मैं दीनदयाल रामावत आप सभी का हमारे चैनल D.D RAMAWAT में हार्दिक स्वागत करता हूं। साथियों, आज का हमारा वीडियो बहुत ही खास होने वाला है, क्योंकि आज हम हमारे वीडियो में कुत्तों के बारे में एक विशेष जानकारी आपको देने वाले हैं, एक विशेष प्रोसेस आपको बताने वाले हैं। तो आइए वीडियो शुरू करते हैं।
अगर आपने अभी तक हमारा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब कर लें और पास में जो बेल वाला बटन है उसे दबाना ना भूलें।
साथियों, कुत्तों में चाहे कोई भी बीमारी हो या कुत्तों को हमें कुछ भी खिलाना हो, कोई भी हमें आहार देना हो, विटामिन्स देने हो, मिनरल्स देने हो, किसी भी प्रकार का प्रोसेस अगर हमें करना है तो उससे पहले हमें एक चीज जाननी होगी जो अति आवश्यक है, और वो है कुत्तों को पेट में कीड़े मारने की दवा देना, यानी deworming करना। Deworming के बगैर आप कुत्तों को कुछ भी खिलाओगे या कोई भी बीमारी होगी तो उसका जब इलाज करोगे तो deworming के बगैर सब कुछ अधूरा है। साथियों, कुत्तों में दो प्रकार के परजीवी पाए जाते हैं। पहले जो परजीवी है वो पेट के अंदर रहते हैं, जिन्हें हम अंत्य परजीवी या एंडोपैरासाइट्स कहते हैं, जिनमें tape worms, ring worms, round worms, कई प्रकार के वर्म्स होते हैं जो पेट के अंदर पैदा होते हैं। उसके अलावा दूसरे जो प्रकार के परजीवी हैं वो है बाह्य परजीवी, यानी टिक्स, माइट्स वगैरह, जिन्हें हम एक्टोपैरासाइट्स कहते हैं। तो साथियों, इस वीडियो में हम पेट के अंदर के जो परजीवी है, एंडोपैरासाइट्स, जो राउंड वर्म, टैप वर्म्स वगैरह है, उनके दवा के बारे में, उनके लक्षण, जो अगर पेट में कीड़े पैदा हो गए हैं तो हमारे डॉग को क्या-क्या लक्षण होंगे, उसके बारे में हम जानकारी देने वाले हैं। तो आइए जानकारी लेते हैं। साथियों, सभी डॉग्स जो हमारे घर पे हैं उन्हें हमें दो महीने से या तीन महीने से deworming करवाना बहुत ज़्यादा ज़रूरी है। जिन डॉग्स को हम वेजिटेरियन आहार देते हैं, जो वेजिटेरियन है, उनकी deworming तीन महीने से होनी चाहिए, और जो नॉन वेजिटेरियन है उनकी deworming दो महीने से होना बहुत ज़्यादा ज़रूरी है। साथियों, जो हमारे जागरूक भाई है वो अपने कुत्तों को लगातार deworming करवाते हैं, हर दो या तीन महीने से deworming करवाते हैं। लेकिन कई जगह जब कुत्तों को deworming नहीं होती है तो उनमें कई लक्षण ऐसे आ जाते हैं, जैसे वो गंदी चीज़ें खाने लग जाता है हमारा डॉग, या डॉग के बाल झड़ने लग जाते हैं, कभी दस्त तो कभी उल्टी होने लग जाती है, बिना अटपटे आहार खिलाए ये दस्त या उल्टी होने लग जाती है। कई बार खुजली की शिकायत रहती है, और जो डॉग है उसमें एक विशेष लक्षण, पेट में जब कीड़े पैदा हो, पैदा हो जाते हैं तो एक विशेष लक्षण उसमें आता है, वो है कि डॉग चारों तरफ से घूम घूम के अपनी पूंछ को काटने की कोशिश करता है या पूंछ को काटता है। तो ऐसे लक्षण अगर आपको दिखाई दें तो आपको ये जान लेना चाहिए कि हमारे डॉग को deworming की जरूरत है। साथियों, डॉग के जब पेट में कीड़े पैदा होते हैं तब उसकी आंखों में से कीचड़ या आंसू गिरते हैं, मुंह में से लार कुछ ज़्यादा गिरती है। उसके अलावा उसको हम बराबर पेडिग्री वगैरह खान पान बराबर दे रहे हैं, उसके बावजूद वो कमज़ोर होता जाता है। तो ये लक्षण पेट में कीड़े पैदा होने के हैं। कई बार कुत्ते की पोटी में ये जो कीटाणु है, ये परजीवी है, ये लार्वा है, वो पोटी में भी निकलते हैं, हमें साफ आंखों से, नग्न आंखों से भी हमें दिखाई देते हैं। और कुत्ता जो है वो बहुत ज़्यादा सुस्त रहता है, इतना एक्टिव नहीं रहता, आंखों में उतनी चमक नहीं रहती, वो खेलता कूदना बहुत ज़्यादा कम कर देता है। साथियों, कुत्ते की जो deworming है वो एक विस्तृत सब्जेक्ट है जिसके लिए मार्केट में कई प्रकार की दवाइयाँ आती है, जिनको हम अलग-अलग वीडियो में डिस्कस करेंगे। इसके अलावा हमारा जो देसी फॉर्मूला है, आजमाया हुआ फॉर्मूला है, जिस फॉर्मूले से आप घर पे ही अपने पेट की, अपने पिल्ले की, अपने डॉग की deworming कर सकते हैं। और वो फॉर्मूला क्या है, उसके लिए ज़्यादा कुछ करने की जरूरत नहीं है। छह महीने से जो छोटे पिल्ले हैं उन्हें आप हल्दी दें, थोड़ा बहुत वन फोर चम्मच या उससे भी कम हल्दी, आप थोड़ा थोड़ा हल्दी उसको देते रहें। हर पंद्रह बीस दिन से थोड़ी थोड़ी हल्दी उसको खिलाते रहें तो उसकी deworming होती रहेगी। इसके अलावा जो छह महीने से बड़े डॉग हैं उनके लिए आप विशेष काम करें। छह महीने से जो बड़े हैं, छह से लेकर के एक या डेढ़ साल तक के, उन्हें आप लहसुन की कलियां खिलाएं। दो दो लहसुन की कलियां आप पांच या सात दिन तक दें। उसके बाद जो ही दो महीने और बीत जाते हैं उसके बाद और पांच सात दिन तक दो या तीन लहसुन की कलियां दें। उसके अलावा जब हमारा डॉग एक या डेढ़ साल से बड़ा है तो उसे हम पांच लहसुन की कलियां तक दे सकते हैं। और ये प्रोसेस जैसा कि मैंने अभी आपको बताया है, जो वेजिटेरियन है उनके लिए आपको तीन महीने से करना है और जो नॉन वेजिटेरियन है उनके लिए आपको ये दो महीने से करना है। साथियों, हमने हमारे पिछले वीडियो में डॉग की खुजली के इलाज के बारे में बताया था, जिसका हमारे कई भाइयों ने बहुत अच्छा रिस्पॉन्स दिया और हमें धन्यवाद भी ज्ञापित किया। तो मैं भी इस चैनल के माध्यम से उन सभी का धन्यवाद देना चाहता हूं जो उस वीडियो को आप सभी लोगों ने इतना प्यार दिया। तो साथियों, ये जो deworming है ये भी बहुत बड़ा सब्जेक्ट है, जैसा कि मैंने अभी आपको बताया है। तो इसके बारे में देसी दवाइयां भी हमारे पास बहुत है, पांच सात ऐसे अचूक फॉर्मूले हैं जिनसे हम कुत्तों की deworming करवाते हैं। इसके अलावा अलग-अलग प्रकार की मेडिसिन्स भी मार्केट में मिलती है जो हम देते हैं। इसके अलावा जो मैंने अभी आपको लहसुन वाली बात बताई है, लहसुन वाला जो देसी इलाज आपको बताया है, ये इलाज आप अपने सभी डॉग्स को दें।
लेकिन जो मादा डॉग प्रेग्नेंट है, उसकी आप deworming अपने अनुभवी पशु चिकित्सक से सलाह लेकर के ही करवाएं तो बहुत अच्छा रहेगा। बाकी आप सब जगह हमारा जो ये फॉर्मूला है deworming का, ये इस्तेमाल करें, आपके डॉग एकदम से चुस्त रहेंगे और उनके आंखों में चमक और बाल भी नहीं झड़ेंगे, शरीर पर चमक रहेगी, हमेशा फुर्तीले रहेंगे। तो साथियों deworming कुत्तों में बहुत ज्यादा जरूरी है। तो साथियों कैसा लगा आपको हमारा ये वीडियो, हमें कमेंट बॉक्स में जरूर बताइएगा और अगर आपको अच्छा लगा हो तो इसे लाइक जरूर करें और जो साथी हमारे इस चैनल पे पहली बार आए हैं वो हमारे चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें और सब्सक्राइब करने के बाद जो बेल वाला आगे बटन है उसे जरूर दबा लें ताकि जो भी वीडियो हमारा नया आएगा उसकी नोटिफिकेशन आप तक पहुंचती रहे। तो साथियों आज के लिए बस इतना ही, आगे हम पशुओं से संबंधित जानकारियां लगातार लेके आते रहेंगे। तो अभी के लिए बस इतना ही, धन्यवाद।